Hello friends, मैं Atul, Atul के ideas YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप कैसे बिना किसी मीटर के शाफ्ट का rpm मालूम कर सकते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारे पास में दो pulley हैं। एक तो मोटर की pulley है जो कि छोटी है और आप देख सकते हैं काफ़ी तेज़ चल रही है। और दोस्तों आप देख सकते हैं ये मेरे पास में 3 फेज़ की मोटर है और आप देख सकते हैं जो हमारी दूसरी वाली pulley है वो बड़ी pulley है और वो बहुत ही स्लो चल रही है। दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि हम मोटर की rpm और हमारी जो दूसरी वाली pulley है उसके rpm कैसे चेक हम कर सकते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारी 3 फेज़ इंडक्शन मोटर है और आप देख सकते हैं कि जो इसका rpm है मैं आपको अच्छे दिखा देता हूँ, ये 1415 rpm की हमारी मोटर है दोस्तों। और इस दोस्तों आप देख सकते हैं ये 1.5 हमारी 2 HP की मोटर है और 3 फेज इंडक्शन मोटर है हमारी। तो दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अगर आपके कोई सवाल है तो मुझसे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो फ्रेंड्स जैसा कि मैंने अभी आपको वीडियो में पीछे दिखाया था, ये हमारी मोटर की pulley है जो कि छोटी है, मैंने आपको दिखाया था और मैंने ऊपर लिख भी दिया है हाई स्पीड, यानी कि ये हाई स्पीड पे चल रही है। और दूसरी तरफ में दोस्तों ये हमारी बड़ी वाली pulley है जो कि स्लो स्पीड पे चल रही है, यानी कि वो उससे इस वाली से थोड़ा धीरे चल रही है। तो फ्रेंड्स ये हमारी pulley नंबर 1 है और pulley नंबर 2 है। अब दोस्तों यहाँ पे इस अगर हमें जैसे कि हमको पता है कि इसके rpm मैंने अभी आपको वीडियो में दिखाया था 1415 है इस वाली pulley के rpm, क्योंकि ये हमारी मोटर की pulley है और मोटर की pulley पे चाहे हम कितने ही बड़ी या छोटी लगा लें वो मोटर के हिसाब से ही चलेगी, यानी कि 1415 rpm वो हमें देगी। तो दोस्तों अब हमें ये नहीं पता कि इस वाली pulley के rpm हमारे कितने हैं, तो उसके लिए दोस्तों क्या फॉर्मूला हम यूज़ करेंगे वही मैं आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों उसके लिए एक फॉर्मूला आता है, ये मैंने लिखा हुआ है rpm of motor shaft, यानी कि जो मोटर हमारी चल रही है उस शाफ्ट के rpm कितने हैं जो कि 1415 है, इंटू यानी कि गुणा में मोटर की pulley, मोटर्स आउटर डाया, यानी कि मोटर का जो pulley है उसका डाया कितना है। जैसे कि यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है, हमने मान लिया ये 50 mm है, यानी कि 2 इंची है हमारा ये मोटर का dia, is equal to rpm of secondary shaft, यानी कि जो rpm secondary shaft के जो rpm है वो, और into OD of secondary shaft pulley, यानी कि सेकेंडरी शाफ्ट की pulley. अब दोस्तों हमारे पास में 4 टर्म हो चुकी हैं, तो इसमें से हमको 3 चीज़ें मालूम होनी चाहिए, तो हम एक चीज़ें आसानी से निकाल सकते हैं। अब वो हम कैसे निकाल सकते हैं वो मैं अभी आपको आगे बताऊंगा। दोस्तों वीडियो में पूरा बने रहिएगा, मैं आपकी पूरे डाउट क्लियर कर दूंगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि अब मैंने इसको फॉर्मूले को थोड़ा शॉर्ट करके लिख रहा है, rpm 1 यानी कि इस pulley के rpm into OD 1 यानी कि इस वाली जो pulley हम इसकी OD, इसी तरीके से is equal to rpm 2 into OD 2।
तो दोस्तों अब हम सपोज़ करके चलते हैं कि हमको मालूम करना है कि इस ये वाली जो हमारी pulley है ये इसके rpm कितने हैं। तो दोस्तों हमको फॉर्मूले के हिसाब से हमको पता है कि rpm 1 जो हमारी ये वाली जो pulley है इसके 1415 rpm है, तो 1415 लिख लिए इंटू OD 1 यानी कि 50 हमने इसकी इंटू में 50 कर दिया, is equal to rpm 2 हमको मालूम करने हैं, एज it is छोड़ दिया है, इंटू 100 यानी कि जो हमारी ये pulley है हम इसको नाप सकते हैं फिजिकली, किसी भी इंच टेप या फीते वगैरह से इसको हम नाप सकते हैं। तो ये हमारी 2 इंच यानी कि 100 mm की हमारी ये pulley है। तो इस तरीके से दोस्तों rpm 2 is equal to हो जाएंगे 1415 इंटू 50 डिवाइड बाय 100। तो हमारा जो rpm है 707 यानी कि लगभग 700 rpm हमारे आ चुके हैं। तो दोस्तों इस तरीके से हम मालूम कर सकते हैं कि हमारी जो दूसरी वाली pulley है वो 700 rpm पे घूम रही है। अब इसी तरीके से दोस्तों अगर हमको मालूम करने हैं, सपोज़ करो हम इस फॉर्मूले को दूसरे तरीके से यूज करना चाहें, जैसे कि हमें आउटपुट पे 450 rpm चाहिए तो हमें कितनी बड़ी pulley लेनी पड़ेगी दूसरी वाली शाफ्ट पे। तो दोस्तों उसके लिए इस फॉर्मूले को हम कुछ इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं OD2 यानी कि हमें चाहिए, यहाँ क्वेश्चन मार्क बना हुआ है, तो इस तरीके से rpm 1 वही वाला फॉर्मूला आ गया पीछे वाला। और अब दोस्तों हमको ये मालूम करनी है OD2 यानी कि हमको दूसरी वाली pulley की OD मालूम करनी है। तो और हमें दूसरी वाली शाफ्ट पे rpm चाहिए 450। तो दोस्तों हमने दूसरी वाली शाफ्ट के rpm यहाँ 450 रख लिए हैं, बाकी की टर्म एज it is है जैसे कि पिछली वाली में थी। तो उसी तरीके से OD2 आ गई है। तो दोस्तों अगर हमें 450 rpm चाहिए 1415 rpm की मोटर के लिए, तो दोस्तों हमको pulley लेनी पड़ेगी 157 mm की, यानी कि सेकेंडरी हमारी जो ये वाली pulley है ये हमको 157 mm की लेनी पड़ेगी, यानी कि ये हमारी लगभग हो गई 6 इंची की, हमको ये 6 इंची की pulley यहाँ पे लेनी पड़ेगी। तो दोस्तों इस तरीके से मैंने आपको अच्छे से फॉर्मूले के साथ समझा दिया है कि आप rpm कैसे मालूम कर सकते हैं। और दोस्तों मोटर पे लिखा होता है, वैसे मैंने वीडियो में आपको पहले भी दिखा दिया था कि मोटर पे जनरली लिखा होता है कि कितने rpm की हमारी ये मोटर है, तो उस हिसाब से हम इसको निकाल सकते हैं। तो फिर भी अगर आपके कोई सवाल हैं तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं आपके हर सवाल का जवाब देता हूं। और दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, मैं ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो लाता रहता हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय फ्रेंड्स।